हलो असलाव अलेकों तो हम लोग डाल रहे हैं तंकी में गें हूँ और यह मीम का पत्ता है जो पहले भी मैं डाल गी हूँ और फिट लास्ट में में डालूँगी इतना रखी हूँ और पहले बहुत सारा डाल गी हूँ और फिट गेहू भर रही हूँ यहाँ पर बच्चा लोग हेल्प करा रहे हैं बच्चा लोग लाला के दे रहे हैं और मैं गेहू को डालते जा रही हूँ देखिए यह मेरा भारा से आया है और यह टन्की में डाल रही हूं कि हम लोग को 12 मेहन आठा के लिए खरीबना आठा ने पड़े आंठा ऑने लोग घर का यहना बहुत अच्छा होता है मिठा मिठा रोती बनता है बहुत श्वाद वाला रोती बनता है अब मिठा मतलब यह नहीं कि चीनी वाला मिठा मतलब बहुत अच्छा सुवाद होता है इस गेहूं का रोटी इसमें है ना चार से पाज बाच का आ जाता है ये टंकी में मैं इसमें चार बाच का डाल रही हूं और देखिए यहां इस रहा है पहले हम पहले हम लाएंगे पहल मेरे पास थी वह कुमी आता है वह गेहूं भरने का तो कुमी मैंने किसी को दे दिया है जो याद नहीं आ रहा है हमको तो इसी से अभी भर रही हूँ यह असानी से थोड़ा थोड़ा ठीके भरा यह कुमी रहता तो अब तक तो फेला यह डाल देती मैं पूरा चला जाता है इस ईकी किटना डैम लगना है को इससे थोड़ा-thोड़ा करके डालना पड़ रहा है और यह बच्चा लोग है तो हेल्फ करा रहा है राज़ गर्मी भी बहुत ज़्याद़ा गर्मी है बहुत ज़्यादा तम तड़का है धूब बहुत है और यहां पर देखिए यह इतनी सा डॉर में देखिए इतना डाल यह आमीना जो मैं डाल रही हूं पर आमीना बोल रहा है पहले मेरा पहले मेरा अब हम इसको जल्दी-जल्दी डालते हैं क्या आप तक अब तक डाल लूगी कुमी रहता तो बहुत अच्छा काम हो जाता कोई बात थेंग थोड़ा-थोड़ा करके भर लेते हैं बुन्द- यह को मैं बुन्द-बुन्द करके टंकी में डाल रही हूं और यह बच्चा लोग नहीं होता तो मैं आज कर भी नहीं पाती यह मेरा ऐसे ही रह जाता देखिए आप चलते हैं थोड़ा वहां ग्यों खतम हो गया तब दूसरा देखिए बाच्का खोल रही हूं दूसरा बा अब हैं लोग लाल आए दिते जाएगे और हम डालते जाएंगे बरते जाएंगे टंकी को देखिव नज वहाँ दो कर रही दे रहे हैं दे रहे हैं दे रहे हैं पहले अच्छा से खोड़ ले फिर दे रहे हैं अब यह चलनी लगा देती हूं बड़ा चलनी है इसे में गिरेगा और आज घर का हालत देख सकते कितना खराब हो गया देखिये यहां पर यह अमीना है को दे रहे हैं जी इसे इस्रायल को दे रहे है यह हम वहां पर चलते हैं ख़ड़ा हो जाते हैं यहां फरीन देते रहेग्यें और यह आफ्रीन दे रही तीं इतना दर से सब को निकाल निकाल के और यहां पर हम डाल रहे हैं है तंकी में गेहूं देखिए बहुत सारा गिर जा रहा है जमीन में और टंकी का आजू बाजू में देखिए यह पूरा अभी नेम का पत्ता भी रखी हूं लास्ट में डालेंगे हम नेम का पत्ता लेखिए यहां यह इस रायल लेके आया है जल्दी जल्दी हमको बहुत हम अम्मी मेरा डाल दो डाल दो हम अमीना से पहले नंबर वन होंगे बच्चा लोग बहुत काम कराते हैं घर भी जाड़ती हूं कुछ भी करती हूं तो यह दोनों बच्चा बहुत ही हिल्प कराते हैं देखिए और अगर टंकी में गियू नहीं रखेंगे तो भी खराब हो जाएगा है इसलिए डाल ही देते हैं टंकी में टंकी में रखने से बहुत टाइम चलता भी है गियू मेरा और अच्छा रहता है टंकी में कि इसको हम लोग यहां टंकी बोलते हैं देखिए इस्रायल कैसे कर रहा है निकाल रहा है यहां पर और अमीना अमीना पहले निकाल लिए भागेगी दिखिएगा भर रही है अपना टोप यह नीम का पत्ता जो मैं तोड़ के लाई हूँ अपना अंगन से नीम का पत्ता तो असानी से मिल जाता है ना सब जगा और यहां देखिए थोड़ा सा बच्चा था बाच्का में तो मैं बाच्का से लेके आई और डाल रही है यहां पर दूसरा बाच्का तीसरा बाच्का खोली हूँ अब बोलाला के दे रही है असरायल आफ्रेम अमीना देखिए बहुत ज़्यादा परिसान हो गए आज तो हम बहुत ज़्यादा आप लोग गेहों में क्या डालते हैं और कैसा है आप लोग का गेहों के अच्छा रहता है यह नहीं बारा मेहन तक इत्तम अच्छा रहता है यह नहीं बताईएगा जरूर कमेंट में और यहां पर देखिए आपने आगई घर बताने के लिए कि कितना फैला हुआ है मेरा घर और हाँ मेरे चैनल को लैक सेर सब्सक्राइब कर देना अगर नए है तो और अगर पुराने है तो क बारा मेहन ऐसे की ऐसी और बहुत अच्छा रहता है हम तो कोई दवा हुआ नहीं डालते है यही डालते हैं अगर आप लोग भी के वहां वारी है खेत है और अपना घर का है आप लोग भी ऐसा निम का पत्ता डाल सकते हैं और यह इजी से सब जगा मिल जाता है सब जगा और यहां भी डालते हैं देखिए और हम लोग हमेशा निम का पत्ता ही डालते हैं गेहूं में कोई दवा हुआ नहीं डालते हैं सब दवा भी डालते हैं पर हम निम का पत्ता ही डालते हैं निम का पत्ता से बहुत अच्छा रहता है मेरा गेहूं और सच में हम मेरा आजमाय हुआ हैं मित्व कितना साल दाल रही हैं नीम कपत्य क। और मेरा गेहमु झाल actually रहता है क्या कि चनल कि और एक बोरा गेहमु मैंने बाहर ही रख लिया है जो अटाँ वाटापीस आने के लिए